हेलो दोस्तों, इन न्यूज़ प्रोग्राम में आपका स्वागत है और मैं हूं हिमांशु। काफ़ी समय से इथोपिया नामक एक अफ्रीकी देश में कुछ संकट हमें नज़र आ रहा है। जो क्षेत्र है वहाँ पर संघर्ष की स्थितियाँ बनी हुई है। साथ ही एक जो उसका राज्य है टिग्रे नाम का, तो इथोपिया का जो एक संघीय क्षेत्र है, संघ सरकार है, उसका राज्य सरकार के साथ एक तरह से राज्य क्षेत्र के साथ विवाद चल रहा है। तो इस क्षेत्र से भारत के क्या इंटरेस्ट जुड़ते हैं? दरअसल भारत का एक बड़ा समुदाय, एक बड़ा डायस्पोरा इथोपिया में रहता है, जिस पर इस संघर्ष का प्रभाव पड़ रहा है। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वह इसी पर बेस्ड है और टॉपिक हमारा है इथोपिया संघर्ष का भारतीयों पर प्रभाव। तो आज के डिस्कशन में हम इस पूरे प्रभाव और संघर्षों को जानेंगे और समझेंगे कि कैसे भारतीय सदस्य, भारतीय मूल के लोग या भारतीय नागरिक जो वहाँ पर रह रहे हैं, काम कर रहे हैं, उन पर क्या प्रभाव इसका पड़ रहा है। तो चलिए टॉपिक पर आगे बढ़ते हैं। पहले हम न्यूज़ को देख लेते हैं। न्यूज़ है Ethiopia's Tigray conflict has impacted an unlikely group. कौन है वह group? Hundreds of Indian professors. Ethiopia में काम करने वाले सैकड़ों या हम कहें हजारों जो भारतीय प्रोफेसर्स हैं, शिक्षक हैं, टीचर्स हैं और भी कई लोग हैं, उन सभी पर इस संघर्ष का प्रभाव पड़ रहा है। ऐसी खबर बताती है। जो डायमेंशंस निकलेंगे उसमें हम न्यूज़ के बाद बात करेंगे इथोपियाई संकट का, कि किस क्षेत्र में ये संकट बना हुआ है, कैसे इसकी शुरुआत या इसकी पृष्ठभूमि कैसे दिखाई देती है। इसके अलावा हमारे लिए जानना जरूरी है इथोपिया और भारत के बीच के संबंधों के बारे में। इसके अलावा जो भारतीय समुदाय वहाँ पर मौजूद है उसके ऊपर किस तरह के संकट हैं, खास तौर से सबसे सबसे ज़्यादा प्रभावित कौन सा समुदाय या कौन सा वर्ग हो रहा है, एक निष्कर्ष देखेंगे और एक सवाल मेंस के स्तर पर लिखने का आप अभ्यास करेंगे। चूँकि फैक्चुअली रूप में, फैक्ट के तौर पर इथोपिया की अवस्थिति या कहाँ पर अवस्थित है, क्या राजधानी है, इसको पूछा जा सकता है, इसलिए इसे प्रीलिम्स के स्तर पर भी आप ठीक से समझेंगे। चूँकि यह विषय जीएस पेपर टू से सीधे तौर से जुड़ता है अंतर्राष्ट्रीय संबंध खंड से, खासतौर से भारत के हितों पर विकसित तथा विकासशील देशों की नीतियां तथा राजनीति का प्रभाव और प्रवासी भारतीय यानी भारतीय डायस्पोरा। चूँकि प्रवासी भारतीय भारत में रेमिटेंस यानी संप्रेषण का एक बहुत बड़ा जरिया है, जो विदेशी मुद्रा हमें उपलब्ध कराते हैं, विदेशों में जाकर आय अर्जित करते हैं और भारत में उसको भेजते हैं। ठीक है, तो अब हम सबसे पहले इथोपिया के नक्शे को देखते हैं ताकि आगे इस पूरे मुद्दे को हम समझ पाएं। तो इस इथोपिया यहाँ हमें हॉर्न ऑफ अफ्रीका के पास मौजूद एक देश है जो दिखाई देता है, लगभग पूर्वी अफ्रीका का ये हिस्सा है। और इस अवस्थिति में हम इसे देख पा रहे हैं कि यह लैंडलॉक्ड भी है, यानी पूरी तरह से भू आबद्ध है। ठीक है, और हॉर्न ऑफ अफ्रीका का हिस्सा है, याद रखिए। इसको अंदर अगर हम देखें, थोड़ा जूम मैप में देखें तो इसकी राजधानी है अदीस अबाबा, और जिस संघर्ष वाले क्षेत्र की हम बात कर रहे हैं, टिग्रे क्षेत्र, वो यहाँ पर मौजूद है। इथोपिया की जो सीमा है वह लगती है इरिट्रिया से। पहले इरिट्रिया इथोपिया का ही एक राज्य हुआ करता था, लेकिन कुछ संघर्ष के चलते उन्नीस सौ तिरानवे में इससे अलग हो गया। जब यह इसका हिस्सा था तब यहाँ पर लाल सागर तक इथोपिया की पूरी पहुंच थी, सीधी पहुंच थी, लेकिन जब यह अलग हो गया तो इथोपिया हमें एक भू आबद्ध देश के रूप में दिखाई पड़ता है। जो कुछ अन्य देश हैं उसमें जिबूती, सोमालिया, यहाँ दक्षिण में केन्या, पश्चिम में साउथ सूडान और सूडान दिखाई देते हैं। ठीक, इस क्षेत्र में कॉन्फ्लिक्ट है, इसका उत्तरी क्षेत्र टिग्रे। तो टिग्रे में क्या हो रहा है इसके बारे में हम जानते हैं। दरअसल इस पूरे स्ट्रक्चर को समझने के लिए इथोपिया की जो सरकार की प्रणाली है उसको समझना बहुत महत्वपूर्ण होगा। एक तरह से संघीय संसदीय गणराज्य की प्रणाली है वहाँ पर, और प्रधानमंत्री वहाँ पर सरकार का प्रमुख व्यक्ति होता है। तो टिग्रे भी इथोपिया का एक राज्य है और जो वहाँ की संरचना है इथोपिया की वह पूरी तरह से भाषाई और नृजातीय आधार पर तय की गई है। जो भी राज्य बनाए गए हैं इसी पहचान के आधार पर उनका गठन किया गया है और ये पकड़ बहुत ज़्यादा मजबूत है। यानी अलग-अलग जो एथनिक कम्युनिटी है उनका अलग-अलग परसेंटेज वहाँ की राजनीति को पूरी तरह से प्रभावित करता है और जो सत्ता है सत्ता पर अधिक से अधिक अलग-अलग जो एथनिक ग्रुप्स हैं उनको स्थापित होने के लिए वे संघर्ष करते रहते हैं। तो इथोपिया की सरकार और टिग्रे के विद्रोही बलों के बीच में टकराव हो रहा है, हिंसक झड़पें हो रही हैं। खासतौर से इथोपिया यानी जो एक संघ की सरकार है और जो टिग्रे वहाँ का राज्य वाला क्षेत्र है उसके बीच में हिंसा की वजह से जो वहाँ पर लोग हैं, जो वहाँ की पूरी प्रशासनिक संरचना है वह बहुत ज़्यादा छिन्न भिन्न हो गई है और लोग उस क्षेत्र से विस्थापित हो रहे हैं। ऐसी भी रिपोर्ट्स देखने को मिल रही थी जहां कहा जा रहा था कि गृह युद्ध जैसी स्थितियां बन सकती हैं और इन सभी के चलते वहां की अर्थव्यवस्था पर बहुत ज़्यादा प्रभाव पड़ा है और ऐसा कहा जा रहा है कि आने वाले समय में खाद्यान्न की स्थितियां बिगड़ने वाली हैं, खाद्यान्न की आपूर्ति खत्म होने वाली है, क्योंकि वहां पर जो किसान है, जो उत्पादक वर्ग है, उस पर सबसे ज़्यादा प्रभाव पड़ रहा है इस पूरे युद्ध का, इस पूरे सैन्य टकराव का। तो उत्पादन में गिरावट आ रही है, ऐसे में भुखमरी या अकाल जैसी स्थितियां भी बन सकती हैं, खाद्यान्न का संकट बना हुआ है। बैकग्राउंड थोड़ा सा देख लें इसका कि कैसे इसकी शुरुआत हुई। वैसे तो बहुत लंबा इतिहास है लेकिन हम शॉर्ट में समझते हैं। उन्नीस सौ इक्यानवे से हम देखते हैं जब मेलेस जेनावी वहाँ पर लीडर बनते हैं, लीडर थे इथोपिया के, और वे इसके पहले टीपीएलएफ यानी टिग्रे पीपल्स लिबरेशन फ्रंट के भी नेता थे, जो वहाँ पर रूलिंग पार्टी के साथ जुड़ करके कार्य कर रहा था। अब 2018 का समय आता है जब अहमद एबी साहब, यहाँ पर उनकी तस्वीर है, सत्ता में आते हैं। खास तौर से वे सत्ता में आते ही इस वजह से हैं क्योंकि वहाँ पर एक वर्ग है, एथनिक वर्ग, ओरोमोस। तो ओरोमोस वर्ग ने शिकायत की कि वे वहाँ पर डिस्क्रिमिनेशन फील कर रहे हैं और उनके साथ एक समानता का व्यवहार नहीं किया जा रहा, जिसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा वाद विवाद होता है और अहमद अबी सत्ता में आते हैं। उसके बाद हम एक और घटनाक्रम देखते हैं जब एक रीजनल पार्टी का गठन हो रहा होता है और टीपीएलएफ उसमें शामिल होने से मना कर देते हैं। टिग्रे क्षेत्र के लोग ये लोग थे, तो इन्हीं का सत्ता पर कब्जा था। लेकिन जब ये सत्ता में आ जाते हैं तो इनको लगता है कि अब इनके हाथ से सत्ता निकल रही है और एक संघर्ष सा छिड़ने लगता है। इनकी जो भी नीतियाँ थीं, जो अहमद एबी थे वहाँ पर कई सारे स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स लेकर आए थे, तो इन रिफॉर्म्स में इनका सहयोग ना के बराबर देखने को मिल रहा था और जो भी उनकी प्रक्रिया वो लेकर आ रहे थे वे ये लोग उसे अपनाने से हिचक रहे थे, जिसकी वजह से संघर्ष जैसी स्थिति दिखती है। 2020 में इलेक्शन करा दिए गए टिग्रे क्षेत्र में, वोटिंग करा दी गई, जबकि वहाँ पर कोरोना वायरस के वजह से राष्ट्रीय बैन लगा हुआ था। उसके बाद ही abiy ahmed वहाँ पर मिलिट्री भेजते हैं और छः महीने का स्टेट इमरजेंसी टिग्रे में घोषित कर देते हैं और उसके बाद से हिंसक झड़पें और जो सारी स्थितियां हमने बात की वे सभी हमें देखने को मिलती हैं। तो ये पूरा एक कॉन्फ्लिक्ट है वहाँ का, जिसका प्रभाव पड़ रहा है भारत, इथोपिया और भारत से इथोपिया में मौजूद लोगों पर। तो पहले हम बात कर लेते हैं भारत इथोपिया के संबंधों के बारे में, फिर उस वर्ग को देख लेंगे जिस पर इसका प्रभाव पड़ रहा है। दो लगभग 2000 साल पहले से भारत और इथोपिया के संबंध बने हुए हैं, जब अक्सुम साम्राज्य वहाँ पर सत्ता में था पहली शताब्दी से। तो ये संबंध तब से देखने को मिलते हैं। फिर लगातार जब औपनिवेशिक काल आता है, फिर इथोपिया पर अफ्रीका पर कब्जा होता है, भारत पर भी होता है, धीरे धीरे इटली का इथोपिया पर हमला करना और वो सारी चीज़ें होती हैं। लेकिन वर्तमान की अगर हम बात करें तो द्विपक्षीय व्यापार 2016 और 17 का डेटा बताता है कि लगभग एक दशमलव तीन सात बिलियन डॉलर था द्विपक्षीय व्यापार, जिसमें भारत से निर्यात जो किया गया वह एक दशमलव तीन शून्य डॉलर बिलियन का निर्यात था। यानी एक तरह से हम यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा निर्यात कर रहे हैं अगर हम आयात से तुलना करें तो, क्योंकि आयात केवल अड़सठ दशमलव चार मिलियन था, जिसके मुकाबले हमारा निर्यात बहुत ज़्यादा था। यानी हम ट्रेड सरप्लस की स्थिति में हैं इथोपिया से, हम उनको भेज रहे हैं कई सारी चीज़ें। इसके अलावा और भी जो बहुत सारे समझौते किए गए हैं उसमें कुछ प्रमुख की हमने यहाँ पर जिक्र किया है, जैसे शैक्षिक विनिमय कार्यक्रम यानी एक्सचेंज प्रोग्राम्स, खासतौर से शिक्षा का बहुत बड़ा रोल है, भारतीय शिक्षकों का बहुत बड़ा रोल है इथोपिया में। इसके अलावा हवाई क्षेत्र से संबंधित समझौते, तकनीक, आर्थिक और वैज्ञानिक सहयोग पर समझौते, कृषि से संबंधित समझौते, सांस्कृतिक समझौते, व्यापार से संबंधित समझौते, इस तरह के समझौते हमने वहाँ पर किए हुए हैं। लेकिन जो एक बड़ा वर्ग प्रभावित हुआ है वह है शिक्षक वर्ग वर्ग। तो हम उसकी भी बात करते हैं आज के सेशन में। दरअसल इथोपिया में 19वीं सदी के अंतिम वर्षों में जो वहाँ पर जाकर बसे वे गुजरात, नहीं भारत के गुजरात से रहने वाले लोग थे जो इथोपिया में जाकर वहाँ पर रहने लगे। अब हम देखते हैं कि एक बड़ा वर्ग जो शिक्षकों की बात आती है तो उसका पहला बैच 1950 के दशक में केरल से इथोपिया भेजा गया, क्योंकि वहाँ के जो सम्राट थे हैली सोलासी, वो चाहते थे कि वहाँ पर इथोपिया में लोग वहाँ के जो हैं वो पश्चिमी भाषा को बोलना शुरू करें, एक फ्लो में इंग्लिश बोलना शुरू करें, तो वो पश्चिमीकरण की नीति के पक्ष में थे। इसकी वजह से उन्होंने पश्चिम से बहुत सारे शिक्षकों को मंगाने की बात कही, बुलाने की बात कही। लेकिन जो पश्चिमी देशों में मौजूद शिक्षक थे, जो शिक्षाविद थे, उन्होंने एक मोटी सैलरी की मांग की। तो उनके द्वारा जो मांगी गई सैलरी थी उस वक्त इथोपिया उसे अफोर्ड नहीं कर सकता था, जिस वजह से इथोपिया के जो राजा थे उन्होंने भारत की ओर रुख किया। तो भारत से, चूँकि भारत भी उस वक्त औपनिवेशिक साम्राज्य का हिस्सा था ही, और औपनिवेशिक काल के बाद भारत में अंग्रेजी शिक्षा खासकर जो दक्षिण भारत के क्षेत्र हैं, चाहे दक्षिणी भारतीय राज्य हैं, वहाँ पर कई स्कूलों की प्रमुख रूप से वहाँ पर पढ़ाई जाती थी। तो दक्षिण भारतीय राज्य खासकर केरल से, इसीलिए हमने कहा कि पहले शिक्षक वहाँ पर भेजे गए। तो यहाँ पर शिक्षक सस्ते में उपलब्ध थे, जो कम वेतन में काम कर सकते थे और बहुत गुणवत्तापूर्ण शिक्षा दे सकते थे। इसी वजह से हम देखते हैं कि उसके बाद केरल से ही शिक्षकों को वहाँ पर भेजना शुरू होता है। दूतावास की मदद से ज़्यादा से ज़्यादा माध्यम में ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में शिक्षकों को भेजा जाना शुरू कर दिया जाता है। इसमें एक विशेष योगदान चर्च का भी दिखता है, खासकर इथोपिया में मौजूद जो रूढ़िवादी चर्च चर्च थे, उन्होंने भारत में मौजूद चर्चों से संपर्क किया और उनसे डिमांड की कि आप इस चीज़ में सहायता कीजिए। तो भर्ती शुरू हो जाती है उसके बाद, लेकिन 1980 के दशक में लगभग 1976-77 के आसपास हम देखते हैं कि रूस के समर्थन में वहाँ पर समाजवादी सरकार की स्थापना होती है, जिसके बाद यह प्रक्रिया और तेज हो जाती है और लगभग अपने चरम पर पहुँचती है। और उस वक्त हम देखते हैं कि भारत से बुलाए गए शिक्षकों को इथोपिया के दूर दराज इलाकों में भी भेजा जाने लगता है और एक तरीके से पूरी तरह से वहाँ की जो शिक्षा व्यवस्था है, हम कह सकते हैं, उसमें भारतीयों का अहम रोल दिखाई देता है। और किसी भी अन्य देश के मुकाबले जो वहाँ पर भारतीय शिक्षक थे वो सबसे ज़्यादा थे।
वे कुछ स्कूलों की भी स्थापना करते हैं, जैसे 1946 में इंडियन नेशनल स्कूल स्थापित होता है, भारत की आज़ादी से पहले की ही बात है। 1976 में इंडियन कम्युनिटी स्कूल की शुरुआत होती है, जो सीबीएसई के माध्यम से अपनी शिक्षा दे रहे होते हैं। कम्युनिटी स्कूल था, हालांकि आगे चलकर जो वहाँ के लोकल के लोग थे उन्होंने इस बात की डिमांड रखी कि शिक्षा की गुणवत्ता बहुत अच्छी है, इस वजह से जो स्थानीय लोग हैं उनको भी उन स्कूलों में दाखिला दिया जाना चाहिए और उसके बाद दाखिला होता भी है और लगभग बहुत सारे लोग इथोपिया के अंदर मौजूद भारत के द्वारा पढ़ाए गए शिक्षकों से पढ़ते हैं। लेकिन उसके बाद धीरे धीरे हम देखते हैं कि इथोपिया में स्थितियां बदलती रहती हैं, घरेलू विवाद, संघर्ष, इन सब के चलते 2002 में जो इंडियन कम्युनिटी स्कूल होता है वह बंद हो जाता है और 2017 में इंडियन नेशनल स्कूल को भी बंद कर दिया जाता है। वर्तमान स्थिति ये देखने को मिल रही है कि लगभग 1.42 मिलियन छात्र, टिग्रे क्षेत्र की हम बात कर रहे हैं, आंकड़े बता रहे हैं कि वहाँ पर कक्षाओं में नहीं जा पा रहे हैं। जैसा कि हम देखते हैं कि कोविड नाइन्टीन के बाद से लॉकडाउन तो लगाए ही गए थे, लेकिन उसके बाद इन हिंसक झड़पों ने बहुत ज़्यादा स्कूलों को प्रभावित किया, विश्वविद्यालयों को प्रभावित किया, जिससे उन्हें बंद करना पड़ा और बड़ी संख्या में शिक्षक वहाँ से बेरोजगार हो गए, कईयों को पलायन करना पड़ा। इसके अलावा अभी वहाँ पर अगर हम भारतीय शिक्षकों की बात करें तो लगभग 2000 भारतीय प्रोफेसर्स कार्यरत हैं और लगभग 120, इन 2000 में से 120 टिग्रे में ही मौजूद थे वहाँ के चार प्रमुख विश्वविद्यालयों में। ये तो कुछ कारण है ही। इसके अलावा 2018 में भी जो राजनीतिक और आर्थिक अस्थिरता की स्थितियां दिखती हैं उसकी वजह से कहा गया कि जो वहाँ के शिक्षक पढ़ा रहे हैं उनके वेतन में भी कटौती की जाएगी, लगभग 40% की कटौती। तो 40% तक की जब कटौती किए जाने की बात कह दी गई बिना किसी पूर्व सूचना के, तो उनके द्वारा जो उनके निजी खर्च हैं, निजी उपभोग हैं, उसके अलावा वह संप्रेषण जो वो भारत को भेजते थे, वो सब चीज़ें प्रभावित होने लगती हैं और वे भारतीय शिक्षक भारत लौटने को कई सारे मजबूर हो जाते हैं। एक पूरी व्यवस्था को हमने देखा कि किस तरह से प्रभावित हुई और भारत की सॉफ्ट पावर कहे जाने वाले ये जो शिक्षक थे, चूँकि कोई भी शिक्षक या फिर कोई भी व्यक्ति जो भारत से जाकर के किसी दूसरे क्षेत्र में सेवा दे रहा है, वो न केवल वहाँ की राजनीतिक स्थितियों को प्रभावित करेगा बल्कि उस देश के लोगों के साथ भी संबंध बनाएगा, उस देश की पूरी शिक्षा व्यवस्था पर प्रभाव डालेगा। ऐसा ही प्रभाव देखने को मिला। तो जो वहाँ के लोग हैं उनका भारत से बहुत ज़्यादा जुड़ाव हो चुका है, खासतौर से भारतीय शिक्षकों से। ऐसे में निष्कर्ष पर अगर हम बात करें तो अभी हम समेटते हैं इन मुद्दों को, लेकिन यहाँ पर आप एक तस्वीर भी देख सकते हैं जो वहाँ पर उन लोगों ने पोस्ट की थी, जो इंडियन जो स्कूल खोले गए थे उसी स्कूल का एक पोस्टर है, कम्युनिटी स्कूल का, और ये उस कम्युनिटी स्कूल की, उसी तरह के स्कूल की एक तस्वीर है। ठीक, निष्कर्ष क्या हो सकता है?
देखिए, इथोपिया की शिक्षा प्रणाली में भारतीय शिक्षकों का योगदान, सम्मान और उसकी स्वीकृति बहुत ज़्यादा है। खासकर और भी भारतीय जिस तरह से वहाँ पर कार्य करते हैं, वहाँ पर एक शब्द प्रचलित है, यानी वहाँ कहा जाता है किसी भी इंडियन को देखकर हिंद अस्तामारी। हिंद अस्तामारी का मतलब हुआ यहाँ पर हिंद शब्द किसी भी इंडियन के लिए उपयुक्त किया जाता है उपयोग, और जो अस्तामारी शब्द है अमहेरिक भाषा में अस्तामारी का मतलब होता है शिक्षक। तो अमहेरिक का मतलब हुआ कि एक तरह से भारतीय शिक्षक, यानी किसी भी भारतीय को वहाँ पर शिक्षक की नज़र से देखा जाता है। वहाँ पर इस वक्त लगभग, क्योंकि पिछले पचास पचास वर्षों से भारतीय शिक्षकों का प्रभाव बहुत ज़्यादा रहा है, इसलिए लगभग कोई भी ऐसा संस्थान या संस्था मौजूद नहीं है जहाँ पर किसी भारतीय शिक्षक का पढ़ाया हुआ विद्यार्थी मौजूद ना हो। कई सारे शिक्षक ऐसे हैं जिनके पढ़ाए हुए विद्यार्थी अच्छे पदों पर है, कोई राजनीतिक पद पर है, कोई मंत्री है, तो ये एक प्रभाव भी देखने को मिलता है। ऐसे में शिक्षकों के प्रति वहाँ बहुत ज़्यादा सद्भावना तो है ही, लेकिन वर्तमान स्थिति ये है कि संघर्ष के चलते पलायन हो रहा है। तो आवश्यकता इस बात की है कि भारत सरकार चूंकि इस वक्त वहाँ पर नज़र बनाए हुए ही है और वहाँ के लोग भी नहीं चाहते कि भारतीय शिक्षक वहाँ से जाएं, ऐसे में हम उम्मीद कर सकते हैं कि अगर वहाँ पर शांति की प्रक्रिया जल्द ही स्थापित हो जाए, ताकि भारत की जो सॉफ्ट पावर वहाँ पर मौजूद है और भी देशों में जहाँ पर अफ्रीकी देश, कई देश हैं जहाँ पर ऐसे ही संघर्ष चल रहे हैं, तो वहाँ पर मौजूद जो भी भारतीय लोग हैं, भारतीय प्रवासी हैं, जैसे अगर हम उदाहरण के रूप में अफगानिस्तान की बात करें तो वहाँ से भी हमें ऐसे ही बहुत सारे पलायन देखने को मिले, भारत का एक बड़ा निवेश हमें प्रभावित होता हुआ दिखा। तो ऐसा जो भी जो भी देश में भारतीय लोग मौजूद होंगे तो वहाँ की अस्थिरता वहाँ के प्रवासियों को प्रभावित करती है। यही इस देश में भी देखने को मिल रहा है। तो आने वाले समय में स्थितियाँ अच्छी होती हैं तो वापस से इंडियंस वहाँ पर पढ़ाते हुए दिखेंगे और यही हम उम्मीद करते भी हैं। तो चलिए आज का जो प्रश्न है उसको देखें। प्रश्न है, विगत वर्षों में अफ्रीकी देशों से कम होती भारत की सॉफ्ट पावर के क्या कारण हो सकते हैं, इथोपिया के संबंध में चर्चा कीजिए। तो आपको बताना है कि दरअसल यहाँ पर ये पूछा जा रहा है, प्रमुख मुद्दा ये है कि एक इथोपिया केवल एक उदाहरण है कि अगर किसी देश में ऐसी परिस्थितियां बनती हैं तो उसका प्रभाव पड़ता है वहाँ के अप्रवासी लोगों पर या किसी और देश से मौजूद वहाँ के कामगारों पर। तो वही किसी भी देश के लिए सॉफ्ट पावर होते हैं। तो प्रश्न की डिमांड यही है कि इथोपिया का उदाहरण देते हुए आप समझाएं कि कैसे किसी देश का संघर्ष इन लोगों पर प्रभाव डालता है। तो उत्तर को फ्रेम कीजिए। तो आज के सेशन में इतना ही, आपसे मिलेंगे अगले सेशन में किसी नए और महत्वपूर्ण विषय के साथ। तब तक पढ़ते रहिए, सेफ रहिए। शुक्रिया।